Please subscribe and press bell icon for more videos.
Welcome students, आपका स्वागत है हमारे चैनल myextraclass में। तो आज का हमारा टॉपिक है percentage calculation. तो हम देखेंगे percentage कैसे निकालते हैं किसी का, अगर आपको किसी का नंबर गिवन हो, ठीक है ना। तो मान लीजिए जहाँ पे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, यहाँ के एक्स के, अ, एग्जाम में ना नंबर आए हैं पैंतीस, आए हैं पचास में से, ठीक है। तो उसको कैलकुलेट करने के लिए हम करेंगे thirty five over fifty into hundred, ठीक है। तो जहाँ पे हम इसको ज़ीरो को ज़ीरो कट कर देंगे, फाइव को इसके साथ कट कर देंगे, तो हो गया थर्टी फाइव इंटू टू। तो थर्टी फाइव इंटू टू करेंगे तो ये आ जाएगा सेवेंटी। मीन्स जो एक्स ने नंबर लिए हैं थर्टी फाइव फिफ्टी में से, उसकी percentage है सेवेंटी परसेंट, ठीक है। तो इस तरह आप किसी भी नंबर का कैलकुलेशन कर सकते हो। अगर मान लो यहाँ पे होता आपको एटी, ठीक है ना, अस्सी नंबर आए होते सौ में से, तो एटी को अब आप कर देंगे हंड्रेड इंटू हंड्रेड करके, तो आप नंबर निकाल सकते हो। जैसे एग्जांपल फिर से ले लेते हैं, किसी वाई के नंबर आए हैं एट्टी, ठीक है, तो कितने में से आए हैं आउट ऑफ हंड्रेड। जो टोटल नंबर होंगे उसको नीचे रखेंगे, जो नंबर गेन किए हैं उसको ऊपर रखेंगे, इंटू कर देंगे हंड्रेड, क्योंकि percentage होती है हमेशा हंड्रेड में से। तो इसको कट कर दिया, सीधा कट हो गया, ठीक है ना जी। तो जो पीछे बचा हमारा y is equal to eighty, तो हमारा एट्टी परसेंट उसका आंसर हो गया। कई बार क्या होता है, हमें उल्टा पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। किसी का मिस्टर ए है, ठीक है ना, उसका एग्जाम में आया है नाइन्टी परसेंट नंबर, तो हमें एग्जाम में से percentage बता दी उन्होंने भी इसमें कितने परसेंट आ रखे हैं, पर हमें ये नहीं पता नंबर कितने हैं, तो उनसे टोटल नंबर दे दिए उन्होंने फ्रॉम टू हंड्रेड, ठीक है ना। टोटल नंबर हमें पता है, percentage हमें पता है, तो हम निकालेंगे उसके नंबर आए कितने हैं, ठीक है ना। तो ए का हम ले लेंगे, जैसे हमने ये इक्वेशन लिए थे ना, गेन नंबर ऊपर, टोटल नंबर नीचे, percentage का वैसे ही ये सारी इक्वेशन होती है। हमें क्या है, गेन नंबर पता नहीं है कितने नंबर आए हैं, तो उसको एक्स मान के ऊपर छोड़ देंगे। नीचे क्या जाएगा, टोटल नंबर, टोटल नंबर नीचे आ गया, इंटू जैसे हंड्रेड किया था वैसे ही हंड्रेड कर देंगे, इक्वल कितने परसेंट थे, नाइन्टी परसेंट, ठीक है ना। तो इसको क्या हो जाएगा, इसके साथ ये कट गया, ठीक है, पीछे कितना बचा दो और नाइन्टी। तो इस तरीके से हम टू को मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन्टी से साथ, क्या बचा पीछे? वन एट्टी। मीन्स उसके कितने नंबर आए हैं ए के एग्ज़ाम में? वन एट्टी, एक सौ अस्सी नंबर आए हैं। कितने में से? दो सौ में से। इसको अगर वेरीफाई करना है वैसे ही तरीके से जैसे हमने जैसे पहले किया था उस तरीके से वेरीफाई कर लो। एक सौ अस्सी जो गेन किए हैं, कितने टोटल नंबर थे? दो सौ, इनको मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, इसके साथ जे कट गया, पीछे बचा दो, दो के साथ जे चला गया नाइन्टी, कितना आ गया? नाइन्टी परसेंट। तो हमारा जो फॉर्मूला है वो करेक्ट है, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक फॉर्मूला और है, जब हमें percentage पता हो ना किसी की, मान लो यहीं पे इसकी निकाल लेते हैं हम, ए के आए हैं नाइन्टी परसेंट, ठीक है ना, कितने में से आए हैं? दो सौ में से, फ्रॉम टू हंड्रेड। तो सीधी सीधी बात है, दो सौ को जितने नंबर उसके के टोटल है मल्टीप्लाई कर दो जितनी percentage है, ठीक है ना, नाइन्टी परसेंट थे ना, सीधा सीधा कर दो, जीरो के साथ जीरो काट दो, पीछे बचा ट्वेंटी, ट्वेंटी के साथ कर दो नाइन से मल्टीप्लाई, क्या आ जाएगा? Twenty into nine one eighty, आ गया ना आंसर वही वाला जो पहले आया था, वन एट्टी वन एट्टी। इसका मतलब हम दोनों तरीकों से निकाल सकते हैं, अगर हमें percentage गिवन हो, ठीक है ना, या फिर हमें percentage पता करनी हो, ठीक है ना। अगर लाइक कर देना इस वीडियो को अगर आपको समझ आ गया हो अच्छे से। अगर कोई क्वेरी हो या कोई और कुछ निकालना हो आपने तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके नीचे कमेंट कर देना, ठीक है। Okay, thank you very much.